और चली अब बात करते हैं 12th के स्टूरेंट्स के रिजर्ट से जुड़ी ख़बर की केंद्रीय मानफ संसाधन मंतरी प्रकाज आवरेकर ने कहा है कि रिजर्ट में देरी नहीं होगी दिले हाई कोट के कल के फैसले के बाद लाखो स्टूरेंट्स के रिजर्ट में देरी की आशरंका जताई जा रही है तो पहले ये रिजर्ट 23 माई को आना था लेकिन हाई कोट में केस के चलते इसे चाला गया है लेकिन ये कहा जरूर जा रहा है कि डिले नहीं होगा बहुत जादा रिजर्ट चुकि 23 मैं को आना था लेकिन कल जब ये पूरा मामला कोट में जुस्तर से रहा उसके बाद ये लगार ये डिले होगा लेकिन फिलहाल डिले नहीं होगा CBSC का रिजर्व समय पे घोशित होगा और उसके बारे में CBSI डेट बताएगी और मैं इतना ही कहूँगा जो कोट में से एक हैसला आया उससे कोई जिन्था की बात नहीं है सबके साथ न्याय होगा और किसी को भी अन्याय नहीं होगा तो असल रहे कल देली हाई कोट के फैसले के बात CBSI समय तमाम बोर्ट स के एक्जाम्स होल्ड़ पर कर दिये गए थे अब CBSI ते डिली हाई कोट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोट में जाने का फैसला किया है बोर्ड स्पेशल लीव पिटेशन के जरिये सुप्रीम कोड को बताएगा कि उसने क्यों नीती को खत्म करने का फैसला किया है कल देली हाई कोड ने ग्रेंस मार्ग देने की पुरानी विवस्ता को खत्म करने वाली पॉलिसी पर रोक लगा दी थी जिसके बाद सीबेसी का डिजर्ट अनाउंस नहीं हो पाया सीबेसी के अलावा यूपी बोर्ट समय देश की तमाम बोर्ट है जो अब इस मामले में आखरी फैसले का इंतजार कर रहे है और नतीजा फिलाल ये हो रहा है कि डियू समय तमाम उनिवर्सिटीज में एड्मिशन प्रोसेश शुरू होने के बावजूत बच्चे दाखिला नहीं ले पा रहे है यानि उनका सेशन लेट होना शियोर है